दोस्तों इससे पहले की वीडियो में हमने chemical sector के small cap और mid cap stocks cover किये थे बट उन वीडियो को देखने के बाद हमारे viewers की एक query आ रही है और वो जानना चाहते हैं अगर हम micro cap chemical stocks में invest करना चाहते हैं तो at this point of time ऐसे कौन से micro cap chemical sector के stocks हैं जहां पर investment किया जा सकता है तो दोस्तों stocks बताने से पहले हम आपको एक बात clear कर देना चाहते हैं कि यह जो micro cap sector होता है इसमें risk काफी ज़ादा involved होता है और दोस्तों जहां risk होता है वहां high return भी होता है या कह लीजे reward भी होता है तो दोस्तों जो micro cap stocks हैं या तो वो आपकी investment को multi bagger return में convert कर देंगे या फिर आपके investment को zero भी कर सकते हैं जी हां दोस्तों आपने बिलकुल सही सुना micro cap category के stocks zero या hero category के होते हैं तो अगर आप इन में invest करना चाहते हैं तो आप अपने portfolio का मातर 1-2% exposure इन में दे सकते हैं अपने risk appetite के हिसाब से और दोस्तों अगर आप risk नहीं ले सकते micro cap sector में investment करने का तो friends आप इनको ignore करके भी चल सकते हैं क्योंकि दोस्तों बिलकुल सीधा funda है जितनी चोटी company होगी जितना चोटा share होगा उतनी जादा उसमें risk होगी और हाँ दोस्तों अगर आपने वो पहले वाली जो हमने mid cap और small cap chemical stocks की वीडियो बनाई है वो नहीं देखी है तो दोस्तों इस वीडियो को end में हमने उन दोनों वीडियो का link दिया गया है इस वीडियो को complete करने के बाद इस वीडियो को end तक देखने के बाद आप उस दोनों वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दें कि ये कोई buying या selling call नहीं है ये वीडियो सिर्फ हम educational purpose के लिए बना रहे हैं अगर आप किसी stock को खरीदना है बेचना चाहते हैं तो अपने financial advisor की सलाव जरूर लें so friends our today's first stock is crest cam limited दोस्तों एक छोटी सी company है micro cap level की company है 21 crore का market capital है only 21 crore अब दोस्तों इसका एक बार return का pattern भी देख लेते हैं इसने पिछले past में अपने investors को shareholders को कितना return generate करके दिया है तो friends crest cam का past return का chart आपकी screen पे है और आप देख सकते हैं last five years में अगर हम five years की बात करें means 2018 से लेके अब तक तो इसने 471% के return बना के दे दिये है it means कि अपने investors की wealth को almost 6 गुना तक इसने कर दिया है और अगर हम last एक साल का data देखें तो इसने 88% का return पिछले एक साल में अपने shareholders को बना के दिया है friends जहाँ पे अब देख सकते हैं बड़ी बड़ी companies पिछले एक साल में negative return पे खड़ी हैं वहाँ पे देखो यह छोटी सी company 88% और 88% मतलब क्या अपने investors की wealth को लगबग double ही हो गया मतलब 10% काम चलो और इतना return इस market का जो sentimental चल रहा है उस हिसाब से अगर एक साल में 88% का return है friends अगर इस return को इस scenario में market के इस हालात में multi bagger return बोला जाए तो शायर यह गलत नहीं होगा तो what I mean to say is बहुत अच्छा return इसने generate करके दिया है अगर लास्ट 6 महीने की बात करें तो 64% यह देखिए तो return मनाने में बहुत शांदार company है और लास्ट एक महीने में 11% का return है और दोस्तों अगर हम इसके product portfolio की बात करें तो छोटी सी company है दोस्तों और market में इसका leadership position है it is the industry leader in medium chain triglycerides that is MCT medium chain triglycerides and other than this lactose free products and oil and fats in powder form और अगर हम company के experience की बात करें तो 1991 से यह company business में है यानि कि इसको business की अच्छी खासी समझ है और management भी experienced है तो friends इस type की companies में आप थोड़ा बहुत investment करके चल सकते हैं as per your risk appetite और अगर हम fundamentals front की बात करें तो ROCE that is return on capital employed 36% का है और return on equity almost 32% का देखने को मिलता है और face value rupees 10 की है और friends अगर हम इस stock का all time high देखें तो लगबग 93 rupees का इसने all time high बनाया है और currently यह 70 के आसपास 71 के आसपास state कर रहा है और दोस्तों नीचे की तरफ अगर इसमें और गिरावट देखने को मिलता है तो 60 rupees पे इसका काफी strong support है उससे नीचे 40 rupees पे इसका support है यानि की कह सकते हैं हर 20 rupees के gap पे यहाँ पे एक strong support देखने को मिल रहा है तो दोस्तों यहाँ पे अगर further गिरावट होती है 60 rupees के level पे आप इसमें add करके चल सकते हैं और अगर 60 rupees से नीचे यह तूटता है तो 40 rupees के आसपास भी इसमें एक strong support देखा जा सकता है लेकिन दोस्तों इसका यह मतलब नहीं है कि यह 40 rupees पे आएगा ही आएगा तो ठीक है आप इसको track कर सकते हैं support के level हमने आपको बता दिये है 60 and 40 तो आप अपने हिसाब से इसमें play कर सकते हैं और दोस्तों अगर इसकी compounded profit growth देखें लास्ट 5 years की तो 41% की है और लास्ट 3 years में 75% की है और दोस्तों इतनी छोटी सी company के लिए ये profit growth compounded profit growth काफी शानदार मानी जाएगी तो आप बढ़ते हैं अपने next stock की और लेकिन दोस्तों अगले stock के बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे देगे लाल रंग के subscribe बटन को दबा कर चैनल को subscribe करें और bell icon को दबा के all पे जरूर क्लिक करें और friends इस वीडियो को जरूर like करें और next stock is Shiri Cam Residence Limited और friends microcap company है इसका market capital की बात करें तो सिर्फ 20 करोड का market capital है that's it अब इसका भी सबसे पहले एक बार return देख लेते हैं past में इसने क्या-क्या कितने return बना के दिये हैं अपने shareholders को तो दोस्तों अगर हम last five years का data track करें तो five years में इसने उससे भी जादा पहले वाले से भी जादा return बना के दिये है पांसो बाइस परसेंट यानि की अपने investors की wealth को छे गुना से भी जादा कर दिखाया है मातर पांच साल में यानि की एक लाख रुपे का इसने छे लाख से भी जादा convert कर दिया है in five years only और अगर हम one year का track करें तो 78 परसेंट तो इसके भी गिरावट का मतलब ये है कि इसमें all time high से अच्छा खासा discount अभी देखने को मिल रहा है यानि की अगर किसी को नई investment करनी है fresh investment करनी है तो उसके लिए यहाँ पर opportunity देखी जा सकती है और levels investment levels क्या-क्या निकल के आएंगे वो अभी हम technical analysis में detail में discuss करेंगे तो दोस्तों अभी जैसे कि आप देख सकते हैं ये 50 यान की 52 रुपीज के आसपास चल रहा है 52 रुपे का इसका आज का closing है और all time high check करें तो देख सकते हैं लगबग 219 रुपे का इसने all time high clock किया है तो यहाँ पर circuit to circuit इसमें गिरावर देखने को मिली थी और जिस level पे जिस support level पे इसने पहले resistance face किया था वहीं पे अभी भी ये support ले रहा है और पिछले kind trading session से ये 50 रुपे के आसपास से consolidate कर रहा है तो दोस्तों अगर आप इसमें थोड़ा बहुत investment करना चाते हैं तो मुझे personally ऐसा लगता है कि ये level भी investment करने के ठीक ठाक ही है क्योंकि अगर हम RSI की बात करें तो 43 पे इसका RSI level देखने को मिलता है और अगर fundamentals की बात करें तो return on capital employed इसका 30% है return on equity लगबग 34.2% देखने को मिलता है और इसकी compounded profit growth भी काफी शांदार है last 5 years में 69% की है last 10 years में 42% की compounded profit growth देखने को मिलती है और friends अगर इसका business model देखा जाए तो ये refractories बनाने में काम करता है अब देख सकते है it is leading manufacturer of magnesia carbon refactory aluminium carbon refactory dolomite refactory and continuous casting refactory and experience देखिये दोस्तों over last 18 years company has consolidated its position as market leader in refactory resins तो दोस्तों 18 साल का experience है और तब से इसने अपनी speciality में that is in the field of refractories resins काफी अच्छी position कमांड कर ली है तो दोस्तों अब बढ़ते हैं अपने next stock की और और इस list का हमारा next stock है Chem Crux Enterprises Limited दोस्तों अभी ये 300 रुपे के आसपास trade कर रहा है और अगर हम इसकी market capital की बात करें तो लगबग 450 रुपेस का market capital देखने को मिल रहा है तो दोस्तों अब Chem Crux Enterprises के past performance की बात कर लेते हैं दोस्तों अगर last five year का data देखा जाए तो इसने 2600 से भी जादा के return बना के दे चुका है अपने investors को मातर 5 साल के समय में तो दोस्तों ये होती है चोटी companies की power माइक्रोगैप companies की power multi bagger addon बना के बिलकुल आसानी से दे सकते हैं और अगर एक साल की बात करें तो पैसा double से भी जादा इसने अपने investors को कर दिया है और अगर 6 महीने की बात करें तो यहां पे 34% का गिरावर देखने को मिल रहा है और अगर एक महीने की बात करें तो यहां पे पिछले एक महीने में 12% के गिरावर कंपनी में दर्च की गई है तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके business model की की company business किस चीज में करती है तो अगर इसके business वर्टिकल देखे जाएं main, principal business वर्टिकल तो वो है bulk drugs API that is active pharmaceutical ingredients तो दोस्तों यह pharma companies के लिए भी कुछ special chemical, speciality chemicals manufacture करती है other than this यह dyes के वर्टिकल में भी काम करती है and pigmentation में भी काम करती है तो कुल मिलाके इसका product portfolio काफी diversified देखने को मिलता है तो जो एक काफी अच्छा plus point माना जाएगा और दोस्तों केमकरक्स अभी अपने support लेवल के आसपास काम कर रहा है 300 रुपे की range में इसका एक काफी strong support देखने को मिल रहा है down the line 200 रुपे के आसपास भी इसका एक next support है और काफी strong support इस लेवल पे देखने को मिल रहा है तो कुल मिलाके हर 100 रुपे के gap पे इसमें एक support है और उपर की तरफ अब देख सकते हैं 400 रुपे पे भी काफी strong support और resistance था और 500 पे ये all time high इसने लबब 500 रुपे के आसपास ही बनाया है और वहां से touch करके ये अभी अपने 300 रुपे के level पे support ले रहा है तो दोस्तों हर support में आप थोड़ा बहुत खरीदारी करके चल सकते हैं 300 रुपीस की range में आप खरीदारी करके चल सकते हैं थोड़ा बहुत अपने risk appetite के हिसाब से जैसा कि हमने वीडियो के starting में आपको clearly बिल्कुल clear cut शब्दों में explain कर दिया था अगर RSI levels की बात करें तो 39 का इसका RSI level है तो RSI level इसका काफी comfortable zone में मुझे लगता है now if we discuss of return on capital employed तो fundamental level पे ये काफी strong है return on capital employed is almost 38% return on equity is somewhere around 31% और दोस्तों historical अगर हम compounded profit growth देखें तो last 10 years में 36% की profit growth है last 5 years में 58% की profit growth है all in all company के fundamentals अच्छे हैं छोटी company है तो छोटी company के हिसाब से अपने risk appetite के हिसाब से आप invest करके चल सकते हैं so let's move on to our next stock now so friends our next stock is Seco Industries Limited अब सबसे पहले छोटी companies की बात हो रही है तो market capital देख लेते हैं दोस्तों सिर्फ 130 करोर का market capital है और अगर इसकी past performance की बात करें की past में इसने अपने shareholders को कितना return बना के दिया है वो भी एक पर चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं पिछले 5 सालों में इसने 205% का return बना के दिया है यानि कि 5 साल में अपने investors की wealth को 3 गुना तक multiply कर दिया है अगर एक साल की बात करें तो दोस्तों एक साल में 130% का return यानि कि एक लाग को दो सुरी दो लाग 30,000 रुपे इसने convert कर दिया है यानि कि लगबग सवा दो गुना और आप देख लेते हैं इसका 6 महिने का चार्ट तो 14% का return है पिछले एक महिने में 18% का नुकसान यहां पे देखने को मिल रहा है तो friends बहुत जल्दी ऊपर नीचे आप सेंड डाउंस काफी ज़ादा देखने को मिलते हैं माइक्रो कैप कंपनी में चोड़ी कंपनी में तो अब इसका business model भी एक बार देख लेते हैं क्योंकि जिस company में आप invest करते हो दोस्तों उसका business model की idea आपको जरूर होना चाहिए तो friends यह agricultural fungicides में, pesticides में, bio fungicides इस टाइप के products में काम करता है आप अपने screen पे देख सकते हैं वहाँ से idea आपको लग गया होगा और अगर detail जाननी है तो इसके product portfolio की तो organic certified agro chemicals organic agro chemicals agro chemicals, fertilizers, seeds, sprayers, FMCG products और यहाँ पे भी multiple आगे chain है organic agro chemicals में organic pesticides, fungicides, plant, growth promoters, etc agro chemicals में देख सकते हैं pesticide, fungicides, herbicides, weedicides, plant growth regulators fertilizers में देख सकते हैं organic fertilizers, chemical fertilizer, water soluble fertilizer, soil conditioners okay and seeds sector में आप देख सकते हैं field crop seeds and vegetable seeds तो इसका business model का idea आपको लग गया होगा agricultural sector से belong करती है और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि government agriculture sector को लेके काफी promotion program चलाती रहती है तो उससे भी इस company को बढ़ावा मिल सकता है तो अब इसका technical chart देख लेते हैं friends अब technical level पे देखें तो ये 78 rupees के आसपास trade कर रहा है यहाँ पे इसका अलका सा support नजर आता है लेकिन down the line अगर हम देखें तो 45 rupees के आसपास इसका strong support नजर आ रहा है वहीं अगर इसका all time high check किया जाए तो 138 rupees के आसपास इसका all time high देखने को मिलता है और अगर हम इसका RSI level देखें तो 21 का इसका RSI देखने को मिलता है तो दोस्तों वीडियो काफी लंबी हो रही है तो friends अब जल्दी से बढ़ लेते हैं अपने next talk किया और लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है और अगर levels की बात करें तो अभी 86 रुपीज के आसपास ये trade कर रहा है अब दोस्तों अगर इसकी past performance की बात करें तो last 5 years में इसने लगबग 193% का return डिलिवर किया है वहीं पिछले एक साल में 35% का return है पिछले 6 महीने की बात करें तो लगबग 18% का यहां पर return बना के इसने दिया है और last 1 month में 5% की गिरावट इसमें दर्च की गई है तो दोस्तों अगर इसका हिंद कोन chemicals का business model देखा जाए तो product एक बार brief में देख लेते हैं sodium silicate में ये deal करती है cement additives products में ये deal करती है तो फिरंट इसका all time high लगबग 147 के आसपास देखने को मिलता है और अभी ये 86 के आसपास trade कर रहा है तो उपर से काफी अच्छी खासे discount investors के लिए यहां पे available है और यहां पे आप देख सकते हैं 75 रुबीज का एक काफी strong support है down the line 50 रुपे का इसमें support इसने test किया है तो हम कह सकते हैं लगबग हर 25 रुपे के gap पे यहां पे support लेवल देखने को मिलता है दोस्तों अगर इसका return on capital employed की बात करें तो 17.5% है return on equity almost 13.3% देखने को मिलता है और RSI level की बात करें तो 46 का RSI यहां पे देखने को मिल रहा है तो दोस्तों जो small cap और mid cap specialty chemical stocks थे उनकी वीडियोज आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रही है आप उन वीडियोज को भी end तक जरूर देखें इन में भी हमने काफी high growth multi bagger chemical stocks cover किये हुए हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसे और वीडियो में तब तक के लिए good bye take care and thank you for watching this video